हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, जल्द से जल्द प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए या फिर माँ बनने के लिए आपके शरीर से एक स्वस्थ एग का निकलना, वो भी सही समय पे, बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। लेकिन संभवतः हर किसी कपल्स के साथ ऐसा नहीं होता है। महिलाओं की या तो एग की क्वालिटी ख़राब होती है या फिर वो समय से निकलता ही नहीं है, जिसके कारण से कई बार आपको महंगी दवाइयों का सेवन करना पड़ता है जो हार्मोन्स को बढ़ाती है, या फिर इंजेक्शन्स लेने की भी जो कि एग को मैच्योर करती है ज़रूरत पड़ जाती है। बट आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताने वाली हूँ, कुछ तीन से चार चीज़ें बताऊंगी जो अगर आप आज से ही शुरू कर देती हैं तो आपके एग की क्वालिटी बहुत अच्छे से डेवलप करने लगेगी। और एक ज़रूरी बात कि बहुत सारी महिलाओं को लगता है कि मेरे पीरियड्स आ रहे हैं, एग की क्वालिटी कैसे ख़राब है। तो देखिए, अगर पीरियड्स आते हैं तो संभवतः हर महिला के शरीर में अंडा बनता ही है, लेकिन उसमें इतनी शक्ति नहीं है या फिर वो इतना बढ़ ही नहीं पाता है, साइज़ में छोटा रह जाता है या क्वालिटी में छोटा रह जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, गर्भधारण करने में दिक्कत हो जाती है। तो हमें क्वालिटी को बढ़ाने के लिए या फिर उसकी साइज़ अच्छी बने, इसके डेवलपमेंट की तरफ ध्यान रखना चाहिए और ये नेचुरली किया जा सकता है। ज़्यादा से ज़्यादा आपको नेचुरल चीज़ों पे ही डिपेंडेंट रहना चाहिए, क्योंकि मेडिसिन लेने के बाद भी और इंजेक्शन्स लेने के बाद भी कई सारी महिलाओं के एक अच्छे से नहीं बनते हैं, कंसीव जैसे तैसे तो हो जाते हैं, उसके मिसकैरेज की संभावना भी बहुत ज़्यादा होती है और बहुत नाजुक होते हैं। इसीलिए स्वस्थ एग बनाना वो भी प्राकृतिक रूप से आपके शरीर के अंदर बहुत ज़रूरी है। इसके लिए आपको तीन से चार काम करना है, प्रतिदिन करना है, पर डे करना है, भूलना नहीं है। सबसे पहले तो अपना पानी चेंज करना है। अब आप कहेंगे कि पानी कैसे चेंज किया जा सकता है, पानी के बिना तो कोई भी जिंदा नहीं रह सकता है, बट मैं नॉर्मल वाटर की बात नहीं कर रही हूँ। एग के डेवलपमेंट के लिए, एग में अच्छे से न्यूट्रिशन जाने के लिए आपको तीन ऐसे पानी का चुनाव करना होगा जो आप कंफर्टेबली घर पे कर सकती हैं, जिसमें पैसा भी खर्च नहीं होता है। इस पानी को बनाने के लिए सबसे पहला मेथड होता है फ्रेंड्स कि आप सौंफ का पानी ले सकती हैं। सौंफ काफ़ी इजीली आपके किचन में अवेलेबल होगा ही। इसमें बहुत अच्छे से एंटीऑक्सीडेंट होता है जो एग के प्रोडक्शन के लिए बहुत बेस्ट होता है। कई सारे रिसर्चेस भी इस पे हो चुके हैं, इसीलिए सौंफ का पानी लेना स्टार्ट करिए। सौंफ को रात भर एक चम्मच सौंफ को एक गिलास पानी के अंदर छोड़ दीजिए। सुबह उठने के बाद इस पानी से सौंफ को सेपरेट करके पी लेना है और ये आपको खाली पेट करना है। सौंफ का पानी महीने में तीसों दिन आप ले सकते हैं। ये बॉडी के टेम्परेचर, हीट बैलेंस को भी बहुत अच्छे से बनाए रखती है, तो कोई दिक्कत नहीं है। पेट संबंधित समस्याओं के लिए भी बहुत अच्छी होती है। इसके अलावा दूसरा और महत्वपूर्ण जो पानी आपको बनाना है वो है लौंग वाटर। लौंग के अंदर बहुत सारे विटामिन्स, मिनरल्स, साथ ही साथ एंटीऑक्सीडेंट।
पाए जाते हैं जो एक के क्वालिटी के लिए अगेन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप लौंग का भी पानी ले सकती हैं। सेम मेथड से आपको तीन से चार क्लोव्स लेने हैं, रात भर एक गिलास पानी के अंदर सोक करना है, सुबह खाली पेट इसको ले लेना है। और तीसरा जो पानी है वो है दालचीनी का पानी। ये भी काफ़ी इजीली आपके किचन में अवेलेबल हो जाता है, जिसे सिनेमन स्टिक भी कहा जाता है। इस दालचीनी के पानी को बनाने का मेथड भी काफ़ी ज़्यादा आसान है। आपको एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा लेना है, रात भर पानी के अंदर आपको इसको छोड़ देना है। सुबह उठने के बाद आप देखेंगे पानी का कलर हल्का सा चेंज लगेगा, तो इसको जो है आप थोड़ा सा उबाल लीजिए, बाद में इसकी जो स्टिक है उसको सेपरेट कर दीजिए और फिर सिप सिप करके खाली पेट इस पानी को पीना स्टार्ट करिए। ये आप केवल सेवन डेज करिए, उसके बाद आप देखेंगे कि आपका ओवुलेशन भी रेगुलर हो गया है, क्योंकि जो दालचीनी है वो ओवुलेशन के फंक्शन को बहुत बेटर करती है। आपकी ओवरीज में एक की क्वालिटी के प्रोडक्शन के लिए बहुत ही ज़्यादा इंप्रूवमेंट होती है और उसमें बहुत अच्छा इम्प्रोवाइजिंग हो जाता है, इसीलिए आप दालचीनी का स्टिक का वाटर भी ले सकती हैं। अब ये तो हो गई कि आपको किस तरह का पानी पीना है। अब बात करते हैं कौन-कौन सी चीज़ें खाने में लेनी है। देखिए फ्रेंड्स, सबसे ज़्यादा बेस्ट होता है अगर हम आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट की बात करें तो शतावरी पाउडर। शतावरी पाउडर आपकी यूट्रस की ऑल ओवर फंक्शनिंग को ही बेटर करता है, चाहे वो एक के क्वालिटी हो, चाहे यूट्रस के अंदर फाइब्रॉइड बनते हो, चाहे लाइनिंग अच्छी नहीं बनती है आपके यूट्रस के अंदर, या फिर आपको इनरेगुलर ऑफ पीरियड्स की प्रॉब्लम है।
एक है कोई।
शतावरी पाउडर से सौ बीमारियां महिलाओं के शरीर के अंदर की दूर हो सकती हैं, ये आयुर्वेद हमें बताता है। आप स्टडीज़ भी कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, जो शतावरी पाउडर है वो काफ़ी इजीली आपको मार्केट में मिल जाता है। किसी भी ट्रस्टवर्दी ब्रांड का लीजिए जिसमें कोई भी मिलावट ना हो, या शतावरी पाउडर आप घर पे भी बना सकती हैं। थोड़ा सा इसका जो प्रोसेस होता है वो कॉम्प्लिकेटेड होता है, सुखाना पड़ेगा फिर ग्राइंड करना पड़ेगा, इसलिए आप रेडीमेड ही पैकेज खरीद लीजिए। और सिंपली रात को अगर आपका वेट अंडर कंट्रोल है तो आप पानी के साथ लीजिए, एक गिलास पानी के अंदर इसको एक चम्मच टेबल स्पून के अकॉर्डिंग मिला करके पी लेना है आफ्टर मील थर्टी मिनट्स के बाद। और अगर आपका थोड़ा सा वेट बहुत ही ज़्यादा कम है तो आप दूध के साथ भी ले सकती हैं। ये दो मेथड है, दोनों ही काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, इससे बहुत जल्दी आपकी यूट्रस जो है वो हेल्दी हो जाएगी। इसके अलावा फ्रेंड्स, मक्का रूट आपने सुना होगा, मक्का रूट आपको बहुत ईजिली मार्केट में मिल जाएगा, बहुत सारे ब्रांड का ये आता है। तो मक्का रूट का आप पाउडर भी ले सकती हैं और ये इजीली इसी वे में लेना है जैसे शतावरी पाउडर आपको लेना है। सो फ्रेंड्स, ये सारी चीज़ें जो मैंने आपको बताई है वो अलग-अलग आप ले सकते हैं, यानी कि कंफर्टेबली आपके घर में लौंग अवेलेबल है तो लौंग का पानी बनाइए, सौंफ अवेलेबल है तो सौंफ का पानी बनाइए, दालचीनी है तो दालचीनी का पानी बनाइए। सभी चीज़ों को एक साथ नहीं लेना है, बारी बारी से लेना है। इसके अलावा फ्रेंड्स, बहुत सारी महिलाओं के क्वेश्चन होते हैं कब तक लेना है। देखिए, आपको कब तक गुड न्यूज़ मिलेगी ये तो केवल और केवल भगवान पे ही निर्भर है, क्योंकि ये कोई मैजिक नहीं है, लेकिन हम अपने गर्भधारण के संभावनाओं को बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो इसी की संभावनाओं को बढ़ाने के लिए कम से कम किसी भी रेमेडी को फॉलो करते हुए एक से दो महीने तो आपको लेना ही चाहिए।
तभी आपका शरीर उसको अडॉप्ट करेगा, बेस्ट रिजल्ट दे सकेगा, क्योंकि ये जादू नहीं है कि एक ही दिन में आपका एक बहुत इम्प्रोवाइज करेगा, ठीक है। उसकी हैबिट आपको बनानी पड़ेगी। इसके अलावा कुछ काम और करना पड़ेगा, जैसे कि एक्सरसाइज करना। वो एक्सरसाइज जो पेल्विक मसल्स के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। पेल्विक मसल्स बेसिकली आपके नाभि के नीचे जितने भी मसल्स होते हैं वहाँ पे पेल्विक मसल्स भी होता है। वो अगर अच्छे से फंक्शनिंग करता है तो यूट्रस के अंदर आपके ब्लड का फ्लो सर्कुलेट अच्छे से होता है और अच्छे से जब ऑक्सीजनेटेड ब्लड आपके यूट्रस में ओवरीज में पहुंचेगा तभी वो ओवरीज अच्छे एग को बना सकेगी। आपके हार्मोन्स को बैलेंस में रखना बेहद इंपॉर्टेंट है। तो ये जो कुछ चीज़ें हैं जैसे शतावरी पाउडर हो गया, सिनेमन स्टिक हो गया, ये हार्मोन्स को भी रेगुलर करता है। समय पे जब आपके ओवुलेशन होते हैं ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन बढ़ना चाहिए, प्रोजेस्टेरोन एस्ट्रोजन का लेवल अच्छा होना चाहिए, तभी एग अच्छा बनेगा और निकलेगा भी समय पे। तो इन सभी चीज़ों को करने के लिए आप जो चीज़ें मैंने बताई हैं वो इंक्लूड अपने डाइट में करिए, डेली बेसिस पे करिए, बहुत बेस्ट और बहुत जल्दी रिजल्ट आपको मिलेंगे।
और हाँ फ्रेंड्स।
ये सारी ही चीज़ें नेचुरल है। सो फ्रेंड्स, इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं होते हैं, बहुत ज़्यादा बेनिफिट ही मिलते हैं, तो कोई दिक्कत भी नहीं होगी आपको लेने में, काफ़ी ईजिली मिल भी जाते हैं, तो कोई परेशानी भी फेस नहीं करनी पड़ेगी कि ये चीज़ नहीं मिल रहा है या वो चीज़ अवेलेबल नहीं है। तो I really hope कि ये छोटी सी वीडियो से आपको बहुत हेल्प मिली होगी और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए आप मेक श्योर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके कोई सुझाव है तो कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करिए। मैं अगली बार फिर से मिलूंगी एक बहुत ही इंफॉर्मेशनल और हेल्पफुल वीडियो के साथ। तब तक पूरा ध्यान रखिए अपना। Take care guys, thank you.